Mybigguide चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए वीडियो के नीचे दिए गए इस लाल बटन को दबाइए और इसके बराबर में दिया गया जो घंटी जैसा आइकन है इस पर ज़रूर क्लिक कीजिए। यहाँ पर send me all notification for this channel पर टिक लगाइए और सेव कर दीजिए।
नमस्कार दोस्तों, mybigguide smart class में आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आप जीमेल का तो इस्तेमाल करते ही होंगे। आपने जीमेल आईडी बना रखी होगी किसी को ईमेल भेजने के लिए या कहीं सोशल मीडिया अकाउंट्स बनाने के लिए। अगर आप कोई एग्ज़ाम दे रहे हैं या कोई जॉब के लिए फॉर्म भर रहे हैं तो वहाँ भी आपकी ईमेल आईडी की आवश्यकता होती है। लेकिन कभी-कभी ये ईमेल आईडी हैक भी हो जाती है, यानी कहीं अगर आप साइबर कैफ़े पर या कहीं किसी जगह अपने दोस्त के घर पर गए तो कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो आपके पासवर्ड का पता लगा लेते हैं और आपकी ईमेल आईडी को हैक कर लेते हैं, यानी वो आपके पासवर्ड को पता लगाकर आपकी ईमेल आईडी का दुरुपयोग भी कर सकते हैं। लेकिन इससे कैसे बचा जाए, कैसे उन लोगों से दूर रहा जाए, तो इसके लिए एक तरीका है। आप अपनी जीमेल आईडी को 2 स्टेप verification से डबल सिक्योर कर सकते हैं। वो आपके पासवर्ड का पता लगाने के बाद भी आपकी ईमेल आईडी को खोल नहीं पाएगा। तो आइए जानते हैं ये कैसे करते हैं।
2 स्टेप verification लगाने के लिए सबसे पहले आप अपने जीमेल आईडी से लॉगिन कर लीजिए और उसके बाद google पर टाइप कीजिए 2 स्टेप verification. यहाँ पर आपको google 2 स्टेप verification का पेज दिखाई देगा, इस पर क्लिक कर दीजिए। ये google 2 स्टेप verification का पेज है। यहाँ पर आपको गेट स्टार्टेड का बटन दिखाई देगा, इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पर गेट स्टार्टेड पर क्लिक कर दीजिए। ऐसा करने के बाद आपको अपनी जीमेल आईडी से दोबारा लॉगिन करना होगा, तो यहाँ पर अपना पासवर्ड डालकर लॉगिन कीजिए और नेक्स्ट कर दीजिए। यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन दिखाई देगा, तो उस मोबाइल नंबर को टाइप कर दीजिए जो आपके पास हमेशा रहता हो। जो आप मोबाइल नंबर यहाँ पर टाइप करेंगे उस पर एक कोड भेजा जाएगा। वो कोड आप फ़ोन कॉल के माध्यम से प्राप्त करना चाहते हैं या टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से प्राप्त करना चाहते हैं, उस पर टिक लगा दीजिए। तो हम यहाँ पर टेक्स्ट मैसेज के माध्यम से वो कोड प्राप्त करना चाहते हैं, इसको नेक्स्ट कर दीजिए। तो आपने जो मोबाइल नंबर यहाँ पर डाला है उस पर एक verification कोड भेजा जाएगा, उस कोड को आपका यहाँ पर टाइप करना है। तो वो कोड आप यहाँ पर टाइप कर दीजिए और यहाँ से नेक्स्ट कर दीजिए। अब यहाँ पर google ने 2 स्टेप verification हमारे Gmail account पर अप्लाई कर दिया है। आप देख रहे हैं कि इस Gmail account पर 2 स्टेप verification अप्लाई कर दिया गया है। इसे आप टर्न ऑन कर दीजिए।
ये अकाउंट google द्वारा सिक्योर कर दिया गया है। अगली बार जब कोई बाहरी व्यक्ति इस अकाउंट को खोलने की कोशिश करेगा तो उसे खोल नहीं पाएगा। जब भी वो नए कंप्यूटर पर या किसी अन्य जगह पर इसे लॉगिन करेगा तो उसके मोबाइल पर एक कोड भेजा जाएगा। मैं आपको दिखा देता हूँ वो किस तरह भेजा जाएगा। सबसे पहले हम इस अकाउंट से लॉग आउट हो जाते हैं। तो चलिए अपने Gmail Account को एक बार पासवर्ड डालकर एक्सेस करने की कोशिश करते हैं। क्या हम पासवर्ड पता करके अपने Gmail Account को एक्सेस कर पाएंगे या नहीं। तो हम यहाँ पर पासवर्ड डाल देते हैं। हमने यहाँ पर पासवर्ड डाल दिया है और इसे नेक्स्ट किया है। आप देख रहे हैं यहाँ पर एक 2 स्टेप verification जो 6 डिजिट का कोड है हमारे फ़ोन पर भेजा जाएगा और उस कोड को डालने के बाद ही हम अपने अकाउंट को एक्सेस कर पाएंगे। यहाँ पर आपको एक चीज़ और ध्यान भी रखनी है कि यहाँ पर एक नीचे ऑप्शन दिया गया है don't ask again on this computer. तो ये ऑप्शन आपको सिर्फ अपने घर के कंप्यूटर पर ही इस्तेमाल करना है। आप कहीं साइबर कैफ़े पर गए हैं या कहीं दोस्त के घर पर गए हैं तो ये ऑप्शन आपको इस्तेमाल नहीं करना है। अगर आप इस पर टिक लगा देते हैं तो इस कंप्यूटर पर आपको 2 स्टेप verification अगली बार नहीं भेजा जाएगा। और अगर आप चाहते हैं कि हर बार आपको 2 स्टेप verification भेजा जाए तो इस पर से टिक हटा दीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि 2 स्टेप verification हर बार आपको इस कंप्यूटर पर न भेजा जाए तो आप इस पर टिक लगा दीजिए। इसके बाद यहाँ पर वो कोड आप डालिए जो आपको google के द्वारा भेजा गया है। तो हम यहाँ पर वो कोड डाल देते हैं और इसे नेक्स्ट कर देते हैं। तो आप देखेंगे कि अब हम इस अकाउंट को एक्सेस कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप अपने Gmail Account को 2 स्टेप verification द्वारा डबल सिक्योर कर सकते हैं।
तो आशा है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। आगे भी ऐसी जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट कीजिए। धन्यवाद।